हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू भावना जैसवाल रेसिपी आपके लिए मैं स्नैक्स में लेकर आई हूँ मठरी मठरी सुनते ही आपके दिमाग में यह आरा हुआ कि यह वही मैदे की मठरी होगी सेम नहीं बिल्कुल मैं चेंज लेकर आई हूँ आपके लिए और वो है आटे की मठरी हेल्थ वाइस भी बहुत ही पेस्टी है और आपकी बनाना भी बहुत ही आसान है तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं यह बहुत ही मसालेदार और चटपटी आटे की मठरी तो आटे की मठ्री बनाने के लिए हम यहां पर लेंगे दो कप के करीब आटा ले लेते हैं यह नॉर्मल आटा है जिसकी हम लोग रोटी बनाते हैं वो है यह और साथ में यहां पर इसे क्रिस्प और अच्छा तरह से बहुत क्रिस्पी बनाने के लिए हम यहां पर लेते हैं चावल काटा है ये, तो वो इसके अंदर add कर देते हैं, तो यहाँ पर हम 3 चावल काटा डाला है, साथ में यहाँ पर कुछ मसाले डाल देते हैं, तो मसाले में हमने यहाँ पर चिली फ्लेक्स लिए वे हैं, एक चमच के करीब आप डाले उसे, काली मिर्च, कुटी हुई काली डाला है, साथ में यहाँ पर हम तिल यूज कर रहे हैं, वो भी वन स्पून के करीब है, और इसमें यहाँ पर लास्ट में हम यहाँ पर नमक एड़ करेंगे, तो वो भी वन स्पून के करीब लिया है, नमक लादा है, और साथ में यहाँ पर हम यह धनिया पत्ती है, फ्रेश क अजवाईं डाल देते हैं थोड़ा सा crush करके से nix कर देते हैं अजवाईं करें सबसे लास्ट में हम यहां पर oil डालेंगे तीन चमफ के तो यहाँ पर थोड़ा सो ओयल कम लग रहा है क्योंकि बंद नहीं रहा है तो यहां पर हम दो चमज के करीब। और डाल देते हैं। यह मठ्री ऐसी है कि इसे आप चाय के साथ morning में, evening में या कोई आपके friend circles में आते हैं तो उनके साथ share करते हैं। बहुत ही इच्छा बहुत ही टेस्टी अब आप देखेंगे अच्छी तरह से फॉर्म होने लगा है तो यही पर अब हम पानी डालते हैं और पानी एक साथ नहीं डालेंगे थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इसे गोंद लेंगे हामें यहाँ पा आटा जो लगाना है मत्री का वो थोड़ा सा हाड लगाना है बहुत ही सॉफ्ट नहीं लगाना है जब भी आप इसके आटे गुंदे तो पानी बहुत कम-कम डालें और इसी दबा दबा कर ही थोड़ा आटे को गुंदे इस तरह आप देखेंगे मैं दाब रही हूं इसी तरह दाबे तो आप देखेंगे आटे को मैंने अच्छी तरह से गुंद लिया है और इस तरह आप मैं पास से दिखा देते हूं इस तरह इसकी लुक्ट होता है इतना हाडनेस होना चाहिए इस तरह इसको हम यहाँ पर छे लोई बना लेते हैं डिवाइड कर लिया है बिल्कुल और अब तो यहाँ पर हमने इसके छे पेड़े बना लिये हैं तो अब इसे हम बेलना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले अगर आपके पास धन्या बत्ती नहीं है तो आप उसकी जगा कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं उससे भी टेस बहुत अच्छा आता है अच्छी तरह से बेलने इसको अब आप देखेंगे इस तरह यह रोटी फॉर्म हो जानी चाहिए यह इसकी जो थिकने से मैंने इस तरह र देखेंगे मैंने छे रोटिया बना ली है चती लोए काती थि अपने रोटिया बना ली है अब जलने इसके अंदर ऊपर हम ओएल लगाएंगे तो आप इसे लगा ले और साथ में यहाँ पर हम आटे को spread कर देते हैं उपर थोड़ा सा आट डाल देते हैं जिससे कि जो लेर है ना खोलकर निकलेगी और अच्छी तरह से उसी तरह सेकेंड वाला हम डाल देते हैं इसके उपर मिल्कु इस तरह रोटी को रख देते हैं और हलका सा प्रेस करते वे सेम अगेन सेम प्रोसीजर हम करेंगे तो इसी तरह थर्ड वन को भी कर लेते हैं इस तरह आप रोल करेंगे इस तरह दबाते हैं हलका सा हलके हातों से आप इस तरह दबा लें कि इस तरह दबाएंगे और आप देखेंगे बढ़िया यह फॉर्म हो गई है और थोड़ा से से आप प्रेस कर दें हलका सा और इस तरह रोल कर देजिए इससे कि यह खुले नहीं बिलकुल बनकर इस तरह हम उसे पराठे को भी बना लेते हैं तो आप देखेंगे यहां पर दो बड़े बड़े लंबे-लंबे सेब्स के सि यार हो गए हैं तो यहीं पर इसे हम कट कर लेते हैं अब इसको कट करनी के बाद आपको मैं दिखाती हूं इसके अंदर की जो लेर से आपको दिख रहे होंगे बिलकुल तो बस इसे कुछनी करना है सारों सारे को मैं काट लेती हूं और उसके बाद इसे हलका सा प्रेस करते वे दोनों साइड से प्रस कर देते हैं बस और इसे अब हम फ्राइब करेंगे तो हम सारे मठ्रियों को पहले हम बना लेते हैं तो आप देखेंगे मैंने सारी मठ्रियों को बना लिया है तो काटने के बाद आपको क्या करना है कि ये मठ्री को ऐसे लेके या तो आप बोर्ट पर रख ले और उस पर बोर्ट पर ही एक बार इसे प्रेस कर दे कढ़ाई में हमने ओल डाल दिया है पहले बहुत अच्छा गर दो अब हमसेरा एकड़ मंठ्री टालना स्टार्ट कर तो इन मंठ्रियों को सबसे पहले हम प्राय करेंगे ऐसं तरह धीरे धीरे ईलाल दें जितना आ सकता है उतना आप डाल सकते हैं बिल्कुल इसी तरह इसे कम से काम के लिए एक मिनट के लिए ही आप इसे रहने दे जब तक यह उपर ना आ जाए एक मिनट के करीब हो गया है तो इसे थुड़ा थो कर लेते हैं किस तरह सारी मठ्रियों को एक वार तक कर लें मठ्री बिल्कुल बनकर ready हो गई है तो आपने देखा होगा इसके अंदर कलर भी change हो गया है तो यहीं पर हम सारी मठ्रीओं को निकाल लेते हैं गैस को बिल्कुल स्लो रखें यहां पर इसे प्रेट में निकाल लेते हैं यह देखी बनकर बिल्कुल और आपको लेयर्स भी इसके अंदर दिख रहे होंगे इस तरह बनकर रड़ी हो गया है तो चलिए बाकी जो बचेवे मत्रिया हैं उसको भी हम फ्राइ कर लेते हैं लेयर्स वाली मत्री आटी की जो हेल्दी होता है आटा तयार है आपके सामने तो आपने देखा होगा कि बहुत ही इजली यह बनकर तयार हो जाता है तो यहां पर मैं आपको पास से दिखा देती हूं देखिए बहुत ही अच्छा क्रिस्पीनेस पी है इसके अंदर और इसको तोड़कर दिखाती हूं मैं बहुत ही कुरकुरा भी है ये मठ्री बनकर बिल्कुल रडी हो गया है तो आप भी इसी तरह बनाएंगे तो आपकी भी मठ्री बिल्कुल ही लेयर टाइप की बन जाएगी और मैं इसे खाकर भी देखती हूं बहुत ही टेश्टिव बहुत ऑसम मैं तो कहूंगी चाय के साथ तो इससे बहत्री नास्ता कुछ भी नहीं होगा तो फ्रेंड्स आपको भी देखका जरूर मूह में पानी आ रहा होगा तो जल्दी फटा-फट देर किस बात की आप भी जाएए किछन में और बिल्कुल स्टे अगर आपको मेरी ये रेस्पी पसंद आती है तो लाइक जरूर करें पहली बार मेरे चैनल पर आये हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें तिल देन गुड़ बाई and have a happy cooking बाई